आईसो मेरिजम में बढ़ते हैं आगे और डिस्कर्स करते हैं नॉमन क्लिचर आफ काईरल सेंटर हेलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग दिस इस केमस्ट्री बाप वैलकम टू केमस्ट्री एड़ एक आसा प्लेटफॉर्म जहां पर आप केमस्ट्री को फील करते हैं अपन आईसो मेरिजम पढ़ लए थे और आईसो मेरिजम में अभी तक अपन ने बहुत सारी चीज़े बहुत सारे टापिक्स कवर्ड कर लिए हैं आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो है नॉमन क्लीचर आफ काईरल सेंटर जो अपने काईरल सेंटर पढ़ा था भाई अब उनका नॉमन क्लीचर करने की बारी आई है हमारी पास तीन सिस्टम है जिन से अपन नॉमन क्लीचर करते हैं काईरल सेंटर का पहला स्मोल डी और small l, आपने जब अपने optical isomerism की सुरुवात करी थी तो अपने देगा था, कि अगर कोई organic compound PPL को clockwise direction में rotate कर रहा है, तो वो dextrorotory होगा, जिसे आप small d से represent करोगे, अगर कोई organic compound PPL को anti-clockwise direction में rotate कर रहा है, तो वो lever rotatory होगा, जिसे आप small l से यह दोनों जो है, वो experimental result है, वो क्या है, experiment result है, मतलब आप experiment करोगे तब आपके पास यह result आने वाले हैं कि आपका compound dextrorotory होगा तो small d और आपका compound होगा lever rotary होगा तो small l, दूसरा point यहाँ पर आता है कि आप इसे directly predict नहीं कर सकते हो, मतलब आप किसी भी compound को देखके यह नहीं बता सकते हो, कि यह PPL को clockwise direction में rotate करेगा, या anticlockwise direction में rotate करेगा, अगर आपको पता करना है, तो आपको experiment करना पड़ेगा न, मतलब यहाँ पर दो point है पहला तो यह experimental configuration है जिनने आप देखकर नहीं बता सकते हो दूसरा आता है, आप इनने directly predict नहीं कर सकते हो, देखकर नहीं बता सकते हो कि यह clockwise rotate कर रहा है, या anticlockwise rotate कर रहा है, मतलब यहाँ से आपके question नहीं बनेंगे, कि का यह chiral center small d है, यह small hell, ऐसे question नहीं बनेंगे, तो पहला जो system है, वो है small d और small l, यह ध्यान रखना experimental result है, directly predict नहीं कर सकते हैं, अब दूसरा जो system है, हमारे पास chiral center के normal creature के लिए, वो है capital d और capital l, ठीक है, capital d और capital l, यहाँ पर सबसे पहला point यह आता है, कि यह relative configuration होती है, क्या होती है relative configuration होती है, अब relative है, मतलब किसी के respect में आप उसे लिख रहे हो, ठीक है relative का मतलब तो यह होता है, जैसे आप जानते हो relative velocity, कि भाई इस car के respect में very velocity कितनी है, वो होती है relative velocity, ठीक है, अब यहाँ पर यह relative configuration है, मतलब किसी के respect में आप यह देख रहे हो, कि यहाँ पर यह relative configuration है, किसी का respect में देख रहे हैं आप, दूसरा point यह आता है, कि यह जो capital D और capital L है, यह carbohydrate के लिए लिखी जाती है, proteins के लिखी जाती है, amino acids के लिखी जाती है, ठीक है, second point यहाँ पर है, they are written for carbohydrate protein and amino acid as a crop, carbohydrate protein और amino acids के लिखी जाती है, capital D और capital L, यहाँ पर किसका respect में देखते है अपन glyceral aldehyde के respect में देखते हैं मैंने कहा है कि यहाँ पर relative configuration है तो they are return या define with respect to glyceral aldehyde glyceral aldehyde के respect में देखी जाए जैसे कि यहाँ पर यह देखो यह अपने glyceral aldehyde बना के रगा हुआ है यहाँ पर आप इस carbon को देखोगी तो यह carbon आपका क्या होगा chiral center होने वाल है ठीक है अब यहाँ पर आप capital D और capital L यहाँ पर आप capital D और capital L आप decide करते हो OH और NH2 ग्रूप के basis पर यहाँ पर आप देख रहे हो यहाँ पर यह जो OH है ठीक है वो किस side आ रहा है भाई यह आपके right hand side आ रहा है और right hand side आ रहा है D glycerol LdH हो जाएगा अब यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर यहाँ पर यह भी एगलिस्टर LdH है यहाँ पर यह chiral center है और यह chiral center है तो यह OH के respect में आप देख रहे हो यहाँ पर OH के side आ रहा है कि left hand side आ रहा है left hand side आ रहा है तो यह क्या हो जाएगा L glycerol LdH L glycerol LdH यह होने बाला यह ध्यान रखना है अब यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ भी तो हो सकता है कि यह दो OH ग्रूप हो यह दो से जादा भी हो सकते है यह NH2 भी हो सकता है अपन ने कहा है कि अपन B और L capital D और capital किसके respect ने define करना है OH और NH2 के respect में अगर OH आपका अगर आपके पास सिर्फ एक OH है ठेके अगर वो right hand side आता है तो capital D और left hand side आता है तो capital H नेस यहाँ पर compound देखो यहाँ पर यस वाले carbon को देखो इस वाले carbon में 4 different valency OH, H, CHO और एक यह पूरा यह chiral center इस carbon के respect में यह H, यह OH, यह एक पूरी valency यह एक पूरी valency यह लब यह भी chiral center होगा अब यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर इस carbon को देखोगे 1 OH, 1 H एक यह पूरी valency और एक यह यह भी chiral center इस वाले carbon को देखोगे 1 OH, 1 H, 1 CH, 2 H और एक यह पूरी valency मतलब यह भी आपका chiral center होने वाला है यह वाला carbon हो नहीं सकता है क्योंकि 2 H है chiral center के लिए क्या requirement है कि उसकी 4 different valencies होनी चाहिए या 3 different valencies with 1 loan pair of electron तो अब यहाँ पर 1 से जादा OH है यह OH है, यह OH है, यह OH है हम किसके basis पर decide करें अगर आपके compound में 1 से जादा OH होता है तो आप capital D और capital L decide करते हो on the basis of last chiral center की last chiral center पर आपका OH किस side आ रहा है if more than one OH group is present then capital D और capital L is decided by last chiral center last chiral center से आप decide करते हो इस बात का ध्यान रखना है यहाँ पर आप देख रहे हो कि यहाँ पर last chiral center यह है और last chiral center में यह जो OH है वो कहाँ पर आ रहा है भाई आपके किस side आ रहा है किस side आ रहा है यह किस side आ रहा है right hand side आ रहा है न और right hand side आ रहा है तो यह क्या होगा capital D होने वाला इस बात का ध्यान रखेंगे अब यहाँ पर देखो नैस रिसाइड करते हो NH2 की position पर याद रखना है if OH and NH2 both are present and capital D और capital L is decided by NH2 NH2 के वैसिस पर decide करते हो तो यहाँ पर इस NH2 को देखोगे और यह NH2 किस side आ रहा है भाई आपका किस side आ रहा है left hand side आ रहा है न और left hand side आ रहा है तो यह क्या होगा होगा capital L होने वाला इस बात का ध्यान रखना है यह क्या होने वाला capital L ठीक है यह थोड़ी ग्रिस्टर लिएट के spelling अलट हो गई भाई देख लेना ठीक है थोड़ा चलता है यह ठीक है लिख लेते हैं है मिठा के लिख लेते हैं ग्लिस्टर एल्डिवाइड की पूरी नहीं तो बच्चे वोलेंगे है है रिस पैलिंग गलत है यह हमारा ओच किस साइड आ रहा है भाई हमारा right hand side आ रहा है राइट यह हमारे क्या हो जाए का डी गलिस्टर इहाइड यह क्या होने वारा है हमारा यह तो यहां पर कैपिटल डी और कैपिटल एल अपन इस तरह से निकाल सकते हैं इस बात का धिएन रखना है तो अपने दो सिस्टेम वही तक पढ़ दिया पहला small d small l और दूसरा capital d or capital small d और small l experimental result है आप directly predict नहीं कर सकते हो capital d और capital L जो होते हैं भाई वो relative होते हैं glycerol diide के respect में predict किये जाते हैं निकाले जाते हैं दूसरा carbohydrate protein amino acids के लिए निकाला जाता है OH और NH2 के वैसे इस पर दिखाया जाता है अगर एक से जादा OH है तो last carl center के OH के respect में देखते हो और OH और NH2 दोनों हैं तो NH2 के वैसे पर आप capital d और capital L decide करते हो इस बात का ध्यान रखना है तो ये आपके आज अपने दो system पढ़ लिए हैं इसके बाद एक और आता है R और S